सब्सक्राइब करें भी न्यूज को और बेल आइकन दबाएं देवरिया शहर के माल गोदाम के समीप देव्यापार का वर्षों से चल रहे धंदे पर इसपी की निकाह सूमवार को पड़ गई और एसपी के नुजेश पर टीम कठित कर चापे मारी की गई इस दोरान अवैद धंदे में संगलिप्त दो महिलाओं को टीम ने जहां दबोच लिया वहीं इस धंदे में संगलिप्त आधा दरजन महिलाएं मौके से फरार हो गई देर शाम तक पकड़ी गई महिलाओं से पुलिस कीम पूछताच कर रही थी पुलिस का दावा है कि फरार महिलाओं को भी जल्द ही दबोच लिया जाएगा बताया जा रहा है कि माल गोदाम के समीट पहवर ब्रिज के नीचे घर दिन देहव्यापार करने वाली महिलाएं इकत्रित होती हैं और भोले भाले लोगों को अपना शिकार बना लेती हैं कई बार तो पुलिस कर्मियों को भी यह निशाना बना लेती हैं और उनका पैसा तक साफ कर दी यह मामला कई बार कोतवाली में भी पहुचा लेकिन इसको लेकर सक्त कारवाही नहीं की गई और देहव्यापार करने वाली महिलाओं का मनुबल बढ़ता गया इन दिनों बढ़ते इनके आतंकी शिकायत किसी ने पुलिस अधीक्षक राकेश शंकर से कर दी तो उन्होंने तकाल सदर को पाल के आला हुआ महिला थाना अध्यक्ष के नेत्रित्व में टीम गठित कर मौके पर भेज दिया अचानक चारों तरफ से पुलिस की घेराबंदी करता देख देहगापार में लिक महिलाएं भागने लगी पुलिस टीम ने दो महिलाओं को दोड़ा कर पकड़ लिया जबकि अन्य भागने में सपल हो गई इस बाबत महिला थाना अध्यक्ष शोभा सोलंकी ने कहा कि पकड़ी गई महिलाओं से पूछताच चल रही है जल्द ही फराद चल रही महिलाओं को भी इस मामले में गिरफतार कर लिया जाएगा मुकदमे की कारवाही भी जल्द ही की जाएगी शाम ढलते ही शुरू हो जाता है उनका आतंक बताया जा रहा है कि यह महिलाएं बाहर से ही आती हैं दिन भर जमी रहती हैं और ग्राह की तलाश करती है शाम को शेहर के एक होटेल में लोगों को ले जाती है जबकि रात को तो यह स्टेशन से उतर कर जाने वाले लोगों के साथ दुगरवार भी करती है और उनका समान भी छीन लेती है ऐसी महिलाओं से अपना सब कुछ लूटे जाने के बाद लोग अपनी बदनामी को बचाने के लिए कहीं कुछ कहते भी नहीं है जिसके चलते इन महिलाओं का मनुबल बढ़ता ही जा रहा है पैसन देने पर वे लोगों की पिटाई भी रात को करती है यह कुछेत्र बदनाम इलाकी के नाम से भाल के दिनों में जाना जाने लगा है